Hi guys, welcome back to the channel. बात करेंगे 60 डेज में आपको सीईटी कैसे क्रैक करना है, क्या आपकी स्ट्रैटेजी होनी चाहिए 99.90 प्लस के लिए, क्या ऐसे एरियाज है जो आपको बहुत ज़्यादा केयरफुल रहना है और प्रैक्टिस बहुत ज़्यादा करनी है। And I also gonna talk about sure short topic जो सीईटी में आपको मिलने वाले हैं। ऑल्सो बहुत सारे बच्चे कह रहे थे कि सर सीईटी टाइम पे होगा क्या? यार जहाँ तक मुझे लगता है, देखो आज भी रजिस्ट्रेशन ऑन है। I am of the opinion कि 99% मुझे लगता है कि ये पोस्टपोन होगा, ये मई वगैरह तक तो नहीं जाएगा, बट मेरे ख्याल से ये 2 या 3 हफ्ते पोस्टपोन होकर मेरे ख्याल से मार्च एंड तक सीईटी हो सकता है। बट डजेंट मैटर, हमारे पास 60 दिन है, 60 दिन में हम बहुत सारी चीज़ें कर सकते हैं अगर हम ढंग से थोड़ा पढ़ाई करें और थोड़ा सा स्ट्रैटेजी के ऊपर काम करें तो। तो जहाँ तक सीईटी का बात है, मैं 4 लेवल पे सीईटी को पकड़ता हूँ। अब इसमें मैं एवरेज बच्चा और टॉपर दोनों को पकड़ के बात करूँगा सो that आपको वो हेल्प हो। मेरे 4 बॉक्सेस डन एंड डस्टेड है, मैं 4 बॉक्स में सीईटी को रखता हूँ जिससे मुझे फायदा होता है। कैसे? मेरा फोकस बनता है कि मुझे कहाँ पे स्कोर करना है और मुझे कहाँ पे स्कोर नहीं करना है। सीट नंबर 1 थिंग, आपको ये देखना पड़ेगा, 4 में से कोई भी 3 बॉक्स आप उठा लो जहां पे आपको मैक्सिमम स्कोर करना है। वो आपके लिए क्वांट होगा, वर्बल होगा, विजुअल होगा, या फिर वो आपके लिए लॉजिक होगा, विजुअल होगा, वर्बल होगा, क्वांट्स नहीं होगा। So you have 4 boxes, out of 4 boxes 3 boxes आपको बजाज लेके जा सकते हैं। फाइन, आगे चलेंगे। अब देखते हैं मेरा फेवरेट क्या है। मेरा सबसे फेवरेट है विजुअल रीजनिंग। क्यों? यहाँ पे ना आप थोड़ा कंपटीशन को किल कर सकते हो। देखो कैट के अच्छे बच्चे, स्नैप के अच्छे बच्चे, एनमैट के अच्छे बच्चे जो है वो बाकी चीज़ें कर लेते हैं, क्वांट्स वगैरह वो बच्चे फाड़ के रख देते हैं। बट विजुअल रीजनिंग एक ऐसी जगह होती है जहाँ पे आपको प्रैक्टिस, प्रैक्टिस एंड प्रैक्टिस की आपको बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। सबसे पहली चीज़ आपको ये करनी है, ये वीडियो खत्म होने के बाद आपको मेरा विजुअल रीजनिंग का एक 30 मिनट्स का वर्कशॉप है, आपको वो देखना है। I bet my life on this, वो 30 मिनट्स का वर्कशॉप आपके लिए बहुत ज़्यादा काम करेगा। ठीक है, हमारे पास बहुत सारे बच्चे आते हैं सीईटी के लिए, बहुत सारे टॉपर्स भी हैं हमारे पास सीईटी के। वो कहते हैं कि सर विजुअल रीजनिंग के जो आपके ट्रिक्स हैं they are actually very good. करना क्या है, वीडियो देखना है। वीडियो में बहुत ज़्यादा टाइप के मैंने क्वेश्चंस कवर करे हैं, बस आपको लिख के रखना है कि अच्छा केतन सर ने इसको ऐसे सॉल्व करा, अच्छा इसमें सीरीज वाला फंडा था, अच्छा इसमें एडिशन वाला था, इसमें डिलीशन वाला था, वगैरह वगैरह। तो वो करना है आपको। Your target out of 25 question should not be anything less than 20 marks. अगर आप जमनालाल बजाज टारगेट करते हो, 20 से लेके 22 तक का आपका स्कोर बनना चाहिए। सर ये बनता है क्या? ये आराम से बनता है, there is no doubt about it. Last year भी अगर आप देखोगे जब बहुत ज़्यादा फकअप हुआ था सीईटी में, तो भी आप देखोगे विजुअल रीजनिंग आपका डुएबल था। विजुअल रीजनिंग आपका ऑलवेज स्कोरिंग आता है। एंड मैं ऑलवेज कहता हूँ जमनालाल बजाज में और सिडनम में अगर कोई स्कोर का डिफ्रेंसिएशन होता है तो विजुअल रीजनिंग एक एरिया ऐसा है जो आपका ये स्कोर डिफ्रेंशिएट करता है। अब देखो इसका एक एवरेज मैं आपको बताता हूँ, आउट ऑफ 25 ना गाइस, आप पकड़ के चलो आराम से 15 प्लस तो आप जा ही सकते हो। सो मान लो वो बच्चे हैं जिनको 95 परसेंटाइल लाना है, 90 परसेंटाइल लाना है, यार 15 मार्क्स आप आराम से लेके आओगे, उसमें कोई लोड नहीं है। अगर एक अच्छा बच्चा है जो 98 वगैरह जाता है वो 18 लेके आता है, पर बजाज के लिए मैं कहूँगा कि आपका टारगेट 22 होना चाहिए। अब इसमें पता है क्या होगा, विजुअल में आपकी कम से कम 20 क्वेश्चन जो होंगे या 15 से 20 क्वेश्चन जो होंगे वो सीरीज के फॉर्मेट में चलेंगे। आपकी प्रैक्टिस जितनी ज़्यादा होगी उतना आपको फायदा होगा। योर टारगेट आने वाले 60 दिनों में 200 से 250 क्वेश्चंस आपको करने हैं विजुअल रीजनिंग के, मेरा वीडियो देखने के बाद I think you should be fine, ठीक है। इसके बाद अगर मैं बात करूं सबसे ज़्यादा स्कोरिंग क्या होता है आपका, होता है लॉजिकल रीजनिंग। अब मैं यहाँ पे आपको और एक चीज़ बताऊंगा, लॉजिकल रीजनिंग में बहुत ज़्यादा बच्चे मैं देखता हूँ, मोस्टली इंजीनियर्स में देखता हूँ जो पजल पे बहुत ज़्यादा फोकस करते हैं। आपको पजल पे फोकस करना है, बट मेक श्योर दैट कि puzzle is equal to CET या फिर पजल हो गया तो जमनालाल बजाज होगा, ये सब नहीं होता। ये टाइप के जो कैरेट है ना, मतलब ये टाइप की जो फालतू की स्ट्रैटेजीज है मार्केट में बहुत चलती है। और अगर आप एक जेन्युइन, अम, टॉपर से बात करोगे तो वो कहेगा भाई ऐसा कुछ नहीं है कि तूने पजल किया तो ही तेरे को जमनालाल बजाज मिलेगा, तुझे सब करना है to be very honest. But कुछ एरियाज हैं जो आपको बहुत ज़्यादा ध्यान देना है। सबसे इंपॉर्टेंट एरिया आपका यहाँ पे होता है critical reasoning, because critical reasoning जो होता है सीईटी का वो सॉल्वेबल है, वो डुएबल है, बट यहाँ पे एक्यूरेसी में हम थोड़ा मार खाते हैं। तो क्रिटिकल रीजनिंग पे आपको एक्यूरेसी बहुत ज़्यादा करनी है। सो क्रिटिकल रीजनिंग आप पकड़ोगे 20 से लेके 25 क्वेश्चन, इसके ऊपर आपको ज़्यादा होल्ड करना है। ये 20-25 क्वेश्चन होने के बाद हम चलेंगे ट्रेडिशनल लॉजिकल रीजनिंग। इसमें क्या आता है, blood relation, coding decoding, alpha series, number series, direction sense, इसके प्रॉब्लम करना आपके लिए बहुत ज़्यादा जरूरी है। अब देखो स्टेप बाय स्टेप चलते हैं। क्रिटिकल रीजनिंग जहाँ पे बहुत ज़्यादा जनता अच्छा नहीं कर पाती है एक्यूरेसी में, वो तुमने कर लिया, यस सर। ट्रेडिशनल लॉजिक जो ईजी है, डुएबल है, वहाँ पे अपने प्रैक्टिस करके अपनी एक्यूरेसी बढ़ा दी, वेरी गुड, वो आपने कर लिया। अब ऊपर का जो आपका 30-35 मार्क्स जो बचता है वो होता है आपका पजल्स का। अब देखो हर एक पजल डिफिकल्ट नहीं आएगा, लेट्स बी ऑनेस्ट, राइट। कुछ पजल्स आपके डिफिकल्ट होंगे। पजल पे दो चीज़ों पे काम करना है, याद रखना, ये गुरु मंत्र आपको दे रहा हूँ। एक, किस टाइप का पजल आप कर सकते हो। बहुत सारे बच्चों को ये नहीं समझ आता कि यार आप गेम्स एंड टूर्नामेंट नहीं कर सकते हो, अगर आप फ्लोर वाला क-, नहीं कर सकते हो, अगर आप मैट्रिक्स वाला नहीं कर सकते हो तो उसको अटेम्प्ट मत करो। आप अच्छे किसमें हो? सर मैं अच्छा हूँ coding decoding type puzzle, direction वाले पजल मैं अच्छा हूँ सर, अरेंजमेंट्स में मैं अच्छा हूँ, मैं सिटिंग अरेंजमेंट कर सकता हूँ सर, मैं फ्लोर वाले अच्छे कर सकता हूँ। तो आप अपना स्ट्रॉन्ग एरिया फाइंड आउट करो, बिकॉज आपका स्कोर स्ट्रॉन्ग एरिया से ही बनेगा। और जो वीक एरियाज है वो हम तुक्के में डालेंगे। वैसे भी यार अगर आप देखोगे जो बच्चा जमनालाल बजाज में भी जाता है, इवन यार 200 के 200 बच्चा वो क्वेश्चन नहीं कर पाता।
जेन्युइन अटेम्प्ट 200 के 200 नहीं कर पाता। मैं इसका आपको प्रूफ देता हूँ, बिकॉज यार अगर आप देखोगे मुझे 150 क्वेश्चन लगाने हैं 200 मिनट में, आप समझ रहे हो। इसका मतलब एक क्वेश्चन जो है उसको करने के लिए मेरे पास बाकायदा बाइज्जत 46 सेकेंड्स मिलते हैं। यार ध्यान से सोचना, क्या आपको लगता है सीईटी के 200 क्वेश्चन इतने सिंपल आएंगे कि आप वो 46 सेकंड में क्रैक करोगे? ऐसा कभी नहीं होता। पिछले 10 साल से तो ऐसा हो नहीं रहा। ये 2009-2010 में हुआ करता था, 2011 से ट्रेंड बंद हो चुका है। सो आपको यहाँ पे समझना है कि आपके सीईटी के पेपर में आपके क्लोज टू 100 पकड़ लो या 80 से लेके 100 क्वेश्चंस आपके वो आते हैं जो आप एक मिनट में निकाल सकते हो या एक मिनट से आप कम में निकाल सकते हो। एंड आपके 50-60 क्वेश्चन ऐसे आते हैं जो आपको स्पीड को ब्रेक लगाने वाले हैं। इसीलिए मैं ऑलवेज कहता हूं कि आपको ये जानना जरूरी है कि कुछ पजल्स मैं कर सकता हूं तो वो बॉक्स आपके लिए टिक है, कुछ पजल्स मैं नहीं कर सकता उसके ऊपर आपको ज़्यादा फोकस नहीं करना है। बट मेक श्योर दैट कि पजल के चलते क्रिटिकल रीजनिंग के 25, ट्रेडिशनल लॉजिक के कम से कम 25-30, ये मार्क्स आपके, आपके हाथ से ना चले जाए, है ना। और ये बहुत बड़ा चंक है अगर देखा जाए तो। वो 25, 20, 25 आपकी क्रिटिकल रीजनिंग ये पकड़ लो, तुम्हारे ट्रेडिशनल लॉजिक वाले अगर तुम पकड़ ले तो कम से कम यहाँ पे 50 मार्क्स का चंक मिलेगा आपको, 40 से 50। ये करना जरूरी है। ये मेरा सेकंड बेस्ट एरिया है। This is what I need to understand. अब गौर से अगर आप यहाँ पे देखोगे, मैंने दोनों बॉक्सेस में क्या करा, मैंने स्कोर ऑप्टिमाइजेशन करा। तो तू 99 वाला बंदा है या 99.98 वाला बंदा है या 95 या 90 वाला बंदा है, स्कोर ऑप्टिमाइज मुझे करना है। आने वाले 60 दिनों में मुझे काम करना है एक्सेलरेशन मॉडल पे। एक्सेलरेशन मॉडल का मतलब क्या होता है, मेरे पास 60 दिन बचे हैं, यस सर, मैं 40 दिन में वो चैप्टर्स करूंगा जो शॉर्ट शॉर्ट है। मैं 40-45 दिन में वो चीजें कर लूंगा जो आनी ही आने वाली है और जिसमें स्पीड होगा, जिसकी डिफिकल्टी लेवल ज्यादा बढ़ नहीं सकती है। देखो पजल्स की जो डिफिकल्टी लेवल है वो अलग लेवल पे जा सकती है, डायरेक्शन, नंबर सीरीज, ये थोड़ी बहुत मैनेजेबल होती है। तो मैंने पहले उसके ऊपर कब्जा कर लिया, प्रैक्टिस कर लिया, होल्ड बना लिया, उसको स्ट्रॉन्ग एरिया कर लिया। अब चलते हैं तुम्हारे वर्बल एबिलिटी के ऊपर। वर्बल एबिलिटी में ध्यान रखना 50 मार्क्स का वर्बल एबिलिटी आता है। इसमें आप बाकी की चीज़ों पे ज़्यादा फोकस करो, such as grammar. Grammar is very very important. Vocabulary मत करो भाई मेरे। मैं देखता हूँ बच्चे ना वर्ड पावर मेड ईजी लेके बैठते हैं, क्या ही है वो वर्ड पावर मेड ईजी, वो टाइम पास है। कुछ यूट्यूबर्स है उसको फालतू में प्रमोट करते रहते हैं, पता नहीं, बिकॉज देख यार सिंपल सी बात है, दूसरा कोई बुक है ही नहीं मार्केट में वर्ड पावर मेड ईजी के अलावा। स्नैप में ना काम आया, लोग कैट के लिए रिकमेंड करते हैं। मतलब अगर कोई आपको कैट के लिए रिकमेंड करता है वर्ड पावर मेड ईजी, लेवल जान लो उस कोचिंग का या फिर उन, उन लोगों का जो आपको ये रिकमेंड करते हैं। सीटी के लिए मैं रिकमेंड नहीं करूंगा, बिकॉज यार 5 क्वेश्चन है तेरे पास काके, 200 क्वेश्चन का तेरा पेपर है, पांच क्वेश्चन के लिए तू यार दिन के दो घंटा डालेगा, अगले साठ दिन में अगर तू मान ले मेरे ख्याल से पचास साठ अगर घंटे तू खाली वर्ड पार मेड इजी करेगा तो उससे तुझे फायदा क्या हुआ? प्लस वर्ड पार मेड इजी करके पता नहीं वो आएगा कि नहीं आएगा, शब्दकोश कितना बड़ा है, अथांग सागर है, जो भी करा आया नहीं आया, क्या बोल सकते हैं। सो मैं जाता हूं हमारी श्योरिटी के ऊपर। श्योर क्या है? ग्रामर श्योर है, subject verb agreement, tenses, question tag, change the voice, part of speech, ये तो आएगा ही ना, आएगा सर, इसमें तो कोई लोड नहीं, इसके रूल्स कर लो, लाइफ इज गुड। यहाँ पे डैशबोर्ड पे जितने भी वीडियोस तुम्हारे हैं तुमको वो रट्टा मारने हैं। क्रिटिकल रीजनिंग के डैशबोर्ड पे सोलह पंद्रह वीडियोस है, वो आपको करने ही करने हैं, उसके बाहर नहीं आएगा, ये मेरा प्रॉमिस है। क्रिटिकल रीजनिंग एंड वर्बल उसके बाहर बिल्कुल भी नहीं आएगा, विजुअल रीजनिंग भी उसके बाहर नहीं आएगा। लास्ट ईयर का जो टॉपर था 99.97, वो is currently inside Jamnalal Bajaj, उसने भी कहा कि sir dashboard is more than enough, थोड़ा अंडररेटेड है सीईटी के लिए, बट अगर कोई बच्चा कर लेता है तो उसकी नैया पार है। इस बार जो आपको पढ़ाने वाले हैं उनका नाम है हमारे अभिषेक सर। इनके शॉर्टकट्स बहुत ज़्यादा कल्ट है, बहुत ज़्यादा स्मार्ट लेवल पे पढ़ाते हैं। He is a CET topper, वो जमनालाल बजाज में खुद है सेकेंड ईयर में मेरे ख्याल से। सो यार एक बार ही ना उनके सेशंस देख लेना, you will be fine. Questions like para completion, para summary, reading comprehension. Reading comprehension में क्या आता है? मेन आइडिया, टोन, आर्ग्यूमेंट, इसके ऊपर काम करना चालू करो। वोकैबुलरी को थोड़ा साइड में रखो, वोकैबुलरी ज्यादा आपको काम नहीं आएगा। अपना समय बचाओ, जो चीजें श्योर है उसके ऊपर काम करना चालू करो। अब देखो यहां पे ना बॉक्स वन, बॉक्स टू, बॉक्स थ्री, डेढ़ सौ मार्क्स का पेपर सर मेरा बन गया, ठीक है, डेढ़ सौ मार्क का मेरा पेपर बन गया। डेढ़ सौ का पेपर अस्सी परसेंट की एक्यूरेसी पे अगर मैं खेलता हूं, आई एम एट हंड्रेड एंड ट्वेंटी का score, and hundred and twenty is a very very good score. But understand this, मैंने तीन चीजें पकड़ी है। देखो मैं नॉन इंजीनियर हूं, मेरे को क्वांट्स वन ज्यादा भाता नहीं है। हाँ मैं डीआई में बहुत तगड़ा हूं, मैं डेटा कंप्लीशन में बहुत तगड़ा हूं, बट पचास में से यार मेरे पच्चीस क्वेश्चन तो क्वांट्स के आएंगे, तो मैं इसमें ज्यादा नहीं फंसूंगा। मैं ये इन तीन बॉक्स को पहले अच्छे से कर लूंगा, बिकॉज मेरा वन फिफ्टी का पेपर मेरे हाथ में बने। अस्सी परसेंट एक्यूरेसी पे मैं एक सौ बीस हूँ, एक सौ बीस में बेटा तुम नाइन्टी एट तक पहुंच जाओगे आराम से। फाइन, नंबर वन। अब एक सौ बीस तक तो आया, तुझे बीस ज्यादा क्वेश्चन की दरकार है। ये जो पचास वाला जो बॉक्स है इसमें सबसे पहले अटैक क्या करोगे आप? करोगे data interpretation, line graph, pie chart, bar graph, simple calculation, Vedic maths, speed maths, ये कैलकुलेशन करने हैं। इसमें भी मैं आपको इंपॉर्टेंट टॉपिक्स बताता हूं। Income and expenditure, profit and loss आते ही आते हैं। डबल ग्राफ, ऊपर टेबल दिया नीचे पाई चार्ट दिया, या फिर, अ, इनका एक होता है केसलेट आता है जहां पे ये लोग क्या करते हैं, एक, अ, छोटा सा आरसी देते हैं, नंबर्स वहां से निकालने हैं। डेटा, अ, कंप्लीशन, आपको बॉक्स दिया जाएगा, उसमें कुछ फिल इन द ब्लैंक्स होगा, नीचे इंफॉर्मेशन होगी, इंफॉर्मेशन से डेटा भरो और आंसर निकालो। ये डुएबल होते हैं, ये अब आप कर सकते हो। इसमें क्या काम करेगा आपका स्पीड काम करेगा। तो अगर आपने डीआई का भी पोर्शन ले लिया, दस पंद्रह क्वेश्चन यहां से बन गए, थोड़ा बहुत डीसी बन गया, थोड़ा बहुत डीएस बन गया, तुम्हारा क्वांट्स अगर तीस मार्क्स का भी आता है तो भी तुमने बीस यहां से कर लिए। इसका मतलब वन फिफ्टी प्लस ट्वेंटी, वन सेवेंटी तक का पेपर मैं कर सकता हूं अगर आपने क्वांट्स को छोड़ा तो।
फाइन। कोई बच्चा बोलेगा सर मेरा क्वांट्स बहुत ज़्यादा स्ट्रांग है, मैं ये तीन बॉक्सेस कर लेता हूं, ये तीन बॉक्सेस में मैं मचा दूंगा। वेरी गुड, आप ये तीन बॉक्सेस कर लो। वर्बल में से आप 25 मार्क्स का पेपर कर लो, आपके लिए 150 प्लस 25 राउंड अबाउट अगर आप देखोगे 175 का पेपर आपके लिए बन गया। यहाँ पे 30 मार्क्स अगर क्वांट की देखें तो आपके लिए 170 का पेपर बन गया। 170 पे अगर आप 80% एक्यूरेसी पे खेलते हो आपका स्कोर बहुत ज्यादा अच्छा आने वाला है। You getting my point? You are close to 135, 1, 140 आप पहुंच जाओगे आराम से, ठीक है। ये एक अच्छी बात है। ऊपर के जो 30 क्वेश्चन है वो पकड़ के चलो आप तुक्के मारने ही मारने वाले हो, उसमें कोई दो राय नहीं है, हर एक बच्चा तुक्का मारते ही मारते हैं। नाउ जब आप ये करोगे आपको बहुत मेक श्योर करना है visual reasoning, logical reasoning, verbal, आपको सेक्शुअल Mocks पे बहुत ज़्यादा फोकस करना है या टॉपिक वाइज Mocks पे आपको बहुत ज़्यादा फोकस करना है। आपके C2C के डैशबोर्ड में जो भी Mocks हमने दिए हैं, हम आपको 18 Mocks देंगे। 18 Mocks आप लगा लो, आपको एक अच्छा खासा आइडिया आ जाएगा सीईटी का। हम कोशिश कर रहे हैं कि अभिषेक सर एटलीस्ट 18 में से 10 Mocks जो है वो रिकॉर्ड करके आपको दे। हमारे पास 60 दिन का समय है, हम जेन्युइनली 10 या 12 मॉक आपको रिकॉर्ड करके देंगे। अगर आप सिर्फ Mocks बाय करना चाहते हो आप Mocks बाय कर सकते हो, आप पूरा पैकेज बाय करना चाहते हो पूरा पैकेज बाय कर सकते हो, उसके बारे में भी मैं बात करूंगा। सो देखो, आप जब सेक्शुअल मॉक दोगे, टॉपिक वाइज मॉक दोगे, आप हर एक टॉपिक पे अपनी मास्टरी करोगे एंड आपको टॉपिक बाय टॉपिक या सेक्शन करने से आपको कॉन्फिडेंस बढ़ेगा। By the time you do this, आप जब ये करोगे तो आपका टारगेट होना चाहिए कि आप 4 में से कोई भी 3 बॉक्सेस अच्छे से करोगे। Your target score for Bajaj should be close to 150। ये होवर करेगा 145 से लेके 150 के बीच में, बट डिफिकल्टी लेवल पे डिपेंड करता है कि तुम्हारा स्कोर, अ, क्या आएगा बजाज के लिए। 145 से लेके 150 is a very very good score by the way. इसके ऊपर आपको फोकस करना है। 3 बॉक्सेस अगर आपके बन गए, ये स्कोर आपका आ सकता है तुक्का वगैरह वगैरह पढ़ के। Now by the time you do this, दो चीजें आपको करनी है। आपको सीईटी को दो चीजों में बांटना है। एक speed based topic and time consuming topic, बहुत जरूरी है। स्पीड बेस्ड में क्या आता है, फटाफट जॉब उड़ा सकते हो, grammar, vocab, para completion, para summary, problem starter, टक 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 उड़ा दिया। Visual reasoning, addition, deletion, series, analogies, speed speed speed. Logical reasoning का कुछ पार्ट स्पीड बेस्ड, डीआई का कुछ पार्ट स्पीड बेस्ड, क्वांट्स का कुछ पार्ट स्पीड बेस्ड। ना बोलने के बाद भी अगर मैं मोटा मोटी आपको गेस वर्क दे दूं, 200 में से मैं कहूंगा 80 से लेके 100 क्वेश्चन ऐसे आते हैं जो शॉर्ट शॉर्ट स्पीड पे होते हैं, 60 मिनट के नीचे वो निकल जाते हैं, रादर 60 सेकंड में वो नि-, एक मिनट पकड़ लो, एक मिनट में वो चले जाते हैं, निकल जाते हैं। तो ये आपके जो 4 बॉक्सेस है, यहाँ से वो 80-100 क्वेश्चन जो है वो आपके निकलने वाले हैं, ठीक है। ये मैंने पहले भी कहा था। अब आपका टारगेट क्या होगा Mocks का? देखो बजाज के लिए 10 मॉक भी चलेगा, 2 मॉक भी चलेगा, 15 भी चलेगा, 20 भी चलेगा, 50 भी चलेगा। अगर आपके बेसिक बहुत स्ट्रांग है, if you are a very good student, आप 10 मॉक में भी आपका काम बन सकता है।
अगर आप ज़्यादा मेहनत करना चाहते हो, है ना, आप 20 Mocks भी लगा सकते हो और आराम से उस लेवल पे आप पहुंच सकते हो। ये कोई रॉकेट साइंस नहीं है, इसमें आपको प्रैक्टिस की बहुत ज़्यादा ज़रूरत लगेगी। आप जब Mocks करोगे तब क्वेश्चन सिलेक्शन स्ट्रैटेजी आपको जानना ज़रूरी है। जब मैं और अभिषेक सर आपको बताएंगे कि आपको क्वेश्चन कैसे सिलेक्ट करने हैं, आपको आपका पेपर टाइम कैसे करना है। मेरा आने वाला जो वीडियो आएगा वो होगा स्ट्रैटेजी के ऊपर कि आप पेपर अटेम्प्ट कैसे करोगे। आप 30-40 वगैरह स्ट्रैटेजीज बिल्कुल भी नहीं लगाओगे। मैं आपको एक अच्छी स्ट्रैटेजी बताऊंगा जिससे आपको पता चलेगा कि आपको पेपर अटेम्प्ट कैसे करना है और एक टॉपर वाला स्ट्रैटेजी है, ठीक है। ऐसी बहुत सारी स्ट्रैटेजीज है मार्केट में, आप एक बार मेरी स्ट्रैटेजी देख लेना, अगर आपको अच्छी लगे तो लगा देना, या फिर आपको 30-40 भी सही लगे तो भी आप कर सकते हो, या फिर इसमें भी वैरायटी है, अगर आपको और भी कुछ आता है आप कर सकते हो, no doubt about that. Now your target marks should be minimum 10 से 15 Mocks आपको देनी है, आपको सेक्शनल मॉक पे फोकस करना है। At by the time you are doing this आपको स्पीड पे और आपको टाइम कंज्यूमिंग टॉपिक पे बहुत ज़्यादा फोकस रखना ज़रूरी है। आपका स्कोर कैसे आएगा मैंने आपको बताया है, 200 क्वेश्चन है, 170 का जेन्युइन अटेम्प्ट हमें करना है, किसी भी हालत में 80% की हमें एक्यूरेसी चाहिए। ऊपर जो 30 क्वेश्चन है वो हमारे तुक्के में ही जाने वाले हैं और ये 4 बॉक्सेस आपके पास रहे। हमने 2 प्रोग्राम लॉन्च करे हैं, हमारे पास 2 प्रोग्राम है, एक है हमारा लाइव प्रोग्राम, एक है हमारा recorded program. Recorded program is round about 2000, इसमें Mocks नहीं मिलेंगे। Live program is round about four to four thousand, five thousand, इसमें Mocks भी है, इसमें वर्कशॉप्स भी है, इसमें शॉर्टकट्स है, स्ट्रैटेजीज है, इसमें बहुत सारी चीज़ें हैं। ऑल्सो पुणे में मेरी सेंटर चालू हो चुकी है, आप मुझे पुणे में भी मिल सकते हो। अ, 15 दिन पहले मैं एक मैराथन, अ, लेने वाला हूँ पुणे में, आप वहाँ पे भी आके रजिस्टर कर सकते हो। सो ओवरऑल अगर आप देखोगे it is possible, 60 days acceleration model use करो and you will be fine. मेरा जो नेक्स्ट वीडियो आएगा उसमें मैं आपको बताऊंगा कि आपको 60 दिन जो है वो कैसे डिवाइड करने हैं आपको पढ़ाई करने के लिए और आपका पूरा का पूरा स्टडी प्लान क्या होगा। सो गाइस अगर आप नए हो मेरे चैनल पे, इसको सब्सक्राइब करके रख देना, यहाँ पे जो कंटेंट मिलेगा वो बहुत सही होगा। देखो ऐसी बहुत सारी स्ट्रैटेजीज है मार्केट में जो काम करती है, बट आपको एक बात इंश्योर करनी है, अगर मैं इनपुट आउटपुट की स्ट्रैटेजी करूंगा तो मेरी स्ट्रैटेजी, मेरे शॉर्टकट ऐसे हो जो हर एक क्वेश्चन पे लगे, है ना। ऐसा ना हो कि एक स्ट्रैटेजी सीखा, एक शॉर्टकट सीखा और भाई ये शॉर्टकट एक क्वेश्चन पे ही लगा, दूसरे क्वेश्चन पे गया तो शॉर्टकट लग नहीं रहा। ऐसा नहीं होना चाहिए। ऐसा करोगे तो पेपर नहीं निकलेगा। जैसे मेरे जो क्रिटिकल रीजनिंग के शॉर्टकट्स हैं, कोर्स ऑफ एक्शन कहीं से भी उठाओ दुनिया में से लगेगा, अजम्पशन कहीं से भी उठाओ दुनिया से शॉर्टकट लगेगा ही लगेगा, there is no doubt about it. Same way number series उठाओ, कोडिंग डिकोडिंग उठाओ, शॉर्टकट लगने ही लगने वाले हैं। क्वेश्चन स्पेसिफिक शॉर्टकट मत करना, बिकॉज वो सिर्फ उस क्वेश्चन पे लगेंगे, उसके बाद वो काम भी नहीं आएंगे। फाइन। सो बहुत फोकस होके आपको यहाँ पे अप्रोच करना है। देखो सिंपल सी बात है, 100 मार्क्स 110 मार्क्स लाना कोई बड़ी बात नहीं है, आराम से लेके आओगे। फाइट करनी है ऊपर के 30 मार्क्स जो हमें लाने हैं, जो हमें बजाज तक पहुंचाएंगे, उसके लिए हमें फाइट करनी है। सो गाइस आई होप तुमको ये वीडियो समझ में आया। यार थोड़ा लाइक कर देना वीडियो को, शेयर करना एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना, ठीक है। I will be posting more videos tomorrow as well. So guys take care and bye bye.